एक ऐसा कोर्स जो सिर्फ 15 डेज का होता है लेकिन मर्चेंट नेवी में आपको जॉब दिला सकता है, एक आपका रास्ता खोल सकता है मर्चेंट नेवी में नौकरी करने का। एक ऐसा कोर्स जो होता छोटा है लेकिन उसकी मान्यता जो है वो बहुत बड़ी होती है, लेकिन यदि आपने गलत रास्ते से उस कोर्स को कर लिया तब भी आपके लिए वो अभिशाप साबित हो सकता है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे उसी कोर्स के बारे में जो पंद्रह दिन का होता है लेकिन आपको मर्चेंट नेवी के जहाज़ पे नौकरी दिला सकता है। उस कोर्स का नाम है S T C W, standard of training certification and watch keeping for seafarers. यदि आपको S T C W course करना है तो उसके लिए आपका लगेगा टेंथ का मार्कशीट और आपका पासपोर्ट। इसके साथ में आपको आपका फ़ोटो होना चाहिए, सिग्नेचर, मोबाइल नंबर और मेल आईडी। ये सब आपके पास है तो आपको एक इंडोस नंबर अप्लाई करना पड़ेगा। इंडोस नंबर आप खुद से अप्लाई नहीं कर सकते, आपको एक डीजी इंस्टीट्यूट में जाना पड़ेगा जहां पे आपका इंडोस अप्लाई होगा। इंडोस का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है Indian national database of seafarers. INDOS number आपका अप्लाई होगा। जैसे ही आपका इंडोस नंबर इश्यू हो जाता है आपको S T C W course करने के लिए एलिजिबल मान लिया जाता है। S T C W course में पांच कोर्सेज होते हैं। ये जो पांच कोर्सेज है वो थर्टीन वर्किंग डेज में हो जाते हैं, लेकिन किसी प्रकार का कोई हॉलीडे या संडे आ जाता है तो फिफ्टीन टू सिक्सटीन डेज में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है, जो एस टी सी डब्ल्यू कहलाता है। एस टी सी डब्ल्यू में आपको ई एफ ए हो जाता है, पी एस एस आर हो जाता है, पी एस टी हो जाता है, एफ पी एफ एफ हो जाता है, S T S D S D हो जाता है। इन सब का काम जो होता है वो मर्चेंट नेवी के जहाज़ों पे छोटा-छोटा जो काम होता है उसको सिखाना होता है, छोटी-छोटी ट्रेनिंग दी जाती है आपको। लेकिन आप समझिए कि पंद्रह दिन का कोर्स आपको क्या ही सिखा लेगा। एक पंद्रह दिन आपने कोई कोर्स किया उसमें आपको क्या ही सीख लोगे। तो आपको यदि मर्चेंट नेवी ज्वाइन करनी है तो मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि आप S T C W course कीजिए। S T C W course कौन करेगा इसके बारे में हम डिस्कस ज़रूर करेंगे और ये किसके लिए बना है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे लास्ट में। लेकिन वीडियो को आप एंड तक देखिए और आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आए तो आप हमसे फेसबुक पे जुड़िए, वहाँ से आप हमसे सवाल जवाब कीजिए, हम आपके सवालों के ज़रूर जवाब देने की कोशिश करेंगे। एस टी सी डब्ल्यू जो कोर्स होता है उसमें ई एफ ए में आपको एलिमेंट्री फर्स्ट एड सिखाया जाता है। किसी प्रकार की आपको चोट वोट लग जाती है, आपके साथी को किसी प्रकार की चोट लग जाती है तो आपको उसका फर्स्ट एड किट से कैसे इलाज करना है यह आपको सिखाया जाता है। पी एस एस आर जो कोर्स होता है उसमें personal safety and social responsibility सिखाई जाती है। पी एस टी में आपको पर्सनल सर्वाइवल टेक्निक सिखाई जाती है। एफ पी एफ एफ में आपको fire prevention and fire fighting सिखाया जाता है। S T S D S D में आपको शिप सिक्योरिटी के बारे में सिखाया जाता है।
तो ये सब आपको सिखाया जाता है, लेकिन लेकिन 15 डेज के कोर्स में आपको कितना ही सीखने को मिलेगा और आप कितना ही सीख पाओगे, ये मैं आपको बार बार बोलूँगा। मर्चेंट नेवी यदि आपको ज्वाइन करनी है तो आप अच्छे रास्ते से कीजिए, अच्छे कोर्स के साथ कीजिए, जिससे कि आपका जो फ्यूचर है वो भी ब्राइट हो सके। और ब्राइट फ्यूचर के लिए आपको gp rating करना चाहिए, सीसीएमसी करना चाहिए, Dns यदि आप एलिजिबल हो Dns करने के लिए तो Dns आपको करना चाहिए, बीटेक मरीन इंजीनियरिंग आपको करना चाहिए, अच्छे कोर्सेज करना चाहिए। stcw course करने के बाद में सीडीसी अप्लाई करना होता है। सीडीसी अप्लाई होने के बाद में सीडीसी आपका घर आ जाता है, जैसे आपका पासपोर्ट आता है वैसे ही सीडीसी होता है। सीडीसी का जो फुल फॉर्म होता है वो कंटिन्यू डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होता है। तो इसी के बिना ये एक लाइसेंस होता है मर्चेंट नेवी के जहाज़ पे नौकरी करने का। यदि आपके पास सीडीसी नहीं है तो आप मर्चेंट नेवी के जहाज़ पे नौकरी नहीं कर सकते। जैसे आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो आप ड्राइविंग नहीं कर सकते, वैसे ही मर्चेंट नेवी के जहाज़ पे यदि आपको नौकरी करना है तो सीडीसी आपके पास होना चाहिए। stcw course है वो किन को करना चाहिए, यही इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, क्योंकि stcw course की ज़्यादा फीस नहीं है। stcw course की फीस seven thousand, eight thousand, ten thousand. यदि आप हॉस्टल भी खुद इंस्टीट्यूट से लेते हो तो twenty thousand, twenty two thousand, twenty three thousand, ये अलग अलग कॉलेजों की अलग अलग फीस है, लेकिन ज़्यादा फीस नहीं है। यदि एक लड़का है जो कोर्स कर रहा है gp rating, उसकी फीस है 2.5 लाख, और एक लड़का है जो कोर्स कर रहा है stcw, उसकी फीस है 22,000। तो आप दोनों को कंपेरिजन कैसे कर सकते हो? वो छः महीने कोर्स किया, stcw वाला सिर्फ 15 डेज कोर्स किया, और दोनों ही जहाज़ पे नौकरी करने जाते हैं, तो ये बराबर कैसे हो सकते हैं? ये हमारे लिए भी एक सोचने वाली बात है। तो आपको यदि गाइस किसी को भी मर्चेंट नेवी ज्वाइन करनी है तो अच्छा कोर्स करना है, अच्छे इंस्टीट्यूट से करना है, और पहले मर्चेंट नेवी के बारे में सटीक जानकारी जुटा लेनी है। यदि आपको किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए मर्चेंट नेवी से रिलेटेड तो आप हमसे हमारे फेसबुक पेज पर जुड़िए। फेसबुक पेज पर आप हमें फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए। जैसे ही आपकी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो जाती है आप हमसे मैसेंजर के ज़रिए चैट कीजिए, हम आपके सवालों के सटीक और सही जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए और इस वीडियो को उन लोगों तक भी पहुंचा दीजिए जो मर्चेंट नेवी का सपना देखते हैं, मर्चेंट नेवी ज्वाइन करने का सपना देखते हैं या मर्चेंट नेवी ज्वाइन करना चाहते हैं, या आपके कोई रिलेटिव, आपका कोई जानकार जो मर्चेंट नेवी के बारे में सोच रहा है, उन लोगों तक भी आप इस वीडियो को ज़रूर पहुंचा दीजिए। अब बात आती है कि stcw सिर्फ 15 डेज का कोर्स है तो इसको करना क्यों चाहिए, इसको कौन कर सकता है? तो stcw जो कोर्स करना चाहिए वो उन लोगों को करना चाहिए जिन्होंने HM किया हुआ है, होटल मैनेजमेंट किया हुआ है और उनका किसी पैसेंजर शिप में या पैसेंजर शिप की कंपनी में जॉब लग गई है और उनको कंपनी द्वारा बोला गया कि आप stcw course कीजिए और हमें CDC ला के दीजिए, तभी जाके आपका शिप पे जॉब मिलेगा। तो उनको गाइस जो जॉब मिल रहा है वो मिल रहा है होटल मैनेजमेंट कोर्स के जरिए, ना कि stcw के जरिए। stcw सिर्फ बेसिक कोर्स हो गया कि आपको जहाज पे काम करने के लिए कुछ कोर्सेज चाहिए तो उसके लिए stcw हुआ। इसके बाद में रिग होता है, ऑयल रिग, उसमें यदि आप लेबर में जाना चाहते हो तो आपको stcw करना ज़रूरी है, वहाँ भी आप stcw कर सकते हो। इसके अलावा यदि आपका कोई खास जानकार, जैसे चाचा ताऊ आपका हो सकता है, आपका कोई रिलेटिव हो सकता है या आपका कोई दोस्त हो सकता है जो खास है, आपका बिल्कुल खास जानकार है और वो अच्छी कंपनी में पिछले 8-10 साल से जॉब कर रहा है, पिछले 8-10 साल से वो अच्छी कंपनी में जॉब कर रहा है और आप उसके बारे में अच्छे से जानते हो, इस बात का ज़रूर ध्यान देना कि वो कम से कम 5 से 8 साल पुराना होना चाहिए। जो आपका जानकार या रिलेटिव है वो आपको जॉब ज़रूर दिला सकता है अपने रेफरेंस पे, उसके ज़रिए भी आप stcw करके आगे बढ़ सकते हो। लेकिन इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि वो रिलेटिव आपका ख़ास होना चाहिए या जो भी जानकार है वो ख़ास होना चाहिए। जो stcw course बना है वो उन्हीं लोगों के लिए बना है जिनको मर्चेंट नेवी की अच्छी खासी जानकारी है। यदि आपको किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।